कि यह हमारे पास एरियलेक्सर एसेश्टी कैमरा इसमें लगा हुए मास्टर प्राइम का लेंस और यहां पर हम फोकस को दिखाएंगे आपको यह देखिए अभी हम आउन कर लेते हैं एल्डियस को साइट पैनल पर है प्रिया में गये और सबसे बाहर ही देखिए एकदम नीचे दिखाए दिया हुए लडियस को कर लेंडियों यह देखिए अभी यहां पर हंड्रेड यहं का लेंज लगा हुआ है फाइशिक्स के फोकस पर उसका फोकस रिंग रखा हुआ है यहां पर देखिए यह दिखिए पर फोकस रिंग रखावा इसको हम कर लेते हैं 5 पर अभी देखते हैं यह यहां पर 5 पर दिखा रहा है ठीक है यह यह हमारे लिए फोकस मार्किंग के लिए भी काफी अच्छा होता है कि एक दम सही पॉइंट पर लगा के रख सकते और यह सारी सेटिंग्स है यह सेटिंग्स पर आप चेक कर सकते हैं वैसे नमले इसको डिफॉल्ट पर ही रखा जाता है ठीक है और फिर अगर आप मॉनिटर में देना चाहते लिए उसी चीज को तो यह से बैक करें और आज है मॉनिटरिंग में एक एक ये मॉनिटर वन में जा रहे हैं अब लिकिन हमारे पास दिया हुआ है मॉनिटर 3 में आउटपूट यहां पर देखें मॉनिटर 3 है जिसको हमने हॉले लेंड के ख्टू मॉनिटर में दिया हुआ तो उसमें हम दिखाते हैं इसको जाते हैं मॉनिटर 3 में आउटपुट में हम 123 मॉनिटर आउटपुट और इव चारों में अलग-अलग सेटिंग करना पड़ते हैं तो यहां पर मॉनिटर आउटपुट 3 में गए LDS इस इनफो को कर दिया ओन ठीक है अभी देखिए हम आपको सौगर में दिखाते हैं यहां पर देखिए हंड़ेंड का लेंस लगा हुआ है मेगा मास्टर प्राइम हंड़ेंड टी 1.3 ठीक है और इधर और राइट साइड में आप देखिए यहां पर 17 फिट पर फोकस रखा है तो वह भी हम कर सकते हैं बाकी हर जगा आफ करके सिर्फ इलेक्ट्रानिक विफांडर में जाए और फिर उसके बाद फ्रेम लाइन में जाए ल्डियस इंफो आउन करें और फिर उसके बाद आप आजाए इवी अप में देखते हैं आ गया कि नहीं यह देखिए यहां प अब फिर से देखिए कि यह दिखिए उपर सारे इंफॉर्मेशन उपर आपको सो कर रहें ठीक है इस तरह से ंट्रींट को हम अलग अलग जगहों पे अलग अलग कर सकते अभी आपको दिखातें लडियस करेक्ट कहां से होता है यह देखिए हमारे मास्ट्रपाय मैं ने ख यहां पर अगर लेंस को कभी-कभी उल्टा लगाना पड़ता है तो यहां पर भी दिया हुआ है या किसी-किसी लेंस में दूसरे साइड में भी अप्शन दिया रहता है तो उसके साइड में दिया रहता है तो वहां से वह कनेक्ट हो जाता है ठीक है